बिहार में विधानसभा चुनाव का राजनीतिक घमासान अपने चरम पर है। इस चुनाव के पहले नेताओं ने अब अपना पाला बदलने का कार्यक्रम भी शुरू कर दिया है। इसी में अगले कड़ी पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जीतन राम मांझी भी हैं, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वे महागठबंधन से अलग होकर JDU में शामिल हो सकते हैं। आपको बता दें कि इसके पहले जनता दल यूनाइटेड ने बिहार सरकार में मंत्री और विधायक श्याम रजक को पार्टी विरोधी काम करने को लेकर पार्टी से निकाल दिया है, जिनके बारे में यह कहा जा रहा है कि वे राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी में शामिल हो सकते हैं। अब मुद्दा यह है कि जीतन राम मांझी अपनी पार्टी का विलय जनता दल यूनाइटेड के साथ करेंगे या केवल गठबंधन तक ही सीमित होंगे। अब मुद्दा यह है कि जीतन राम मांझी अपनी पार्टी का विलय जनता दल यूनाइटेड के साथ करेंगे या केवल गठबंधन तक ही सीमित होंगे, इस पर एक बड़ा सस्पेंस चल रहा है। हालाँकि जीतन राम मांझी के लिए यह दोनों विकल्प खुले हैं, पर उम्मीद ये की जा रही है कि वे JDU के साथ गठबंधन करने के मूड में हैं। वहीं सूत्रों के अनुसार आगामी 20 अगस्त को जीतन राम मांझी अपनी पार्टी के भविष्य पर कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं, क्योंकि इसी दिन वे अपनी पार्टी की कोर कमेटी की बैठक की अगुवाई भी करने वाले हैं। जीतन राम मांझी का ऐसा करने के पीछे यह कयास लगाए जा रहे हैं कि महागठबंधन में आरजेडी और कांग्रेस के बीच सीटों का जो तालमेल बैठा है, उससे मांझी की हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा पार्टी को कोई ज्यादा फायदा ना के बराबर है। अब अगर देखा जाए तो बिहार ऐसा राज्य है जहां देश को पहला दलित उप प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री मिला है, लेकिन यहां पर अब तक यूपी और महाराष्ट्र के पैटर्न पर दलित राजनीति बिहार में उतनी हद तक खुद को जमा नहीं सकी। अब इसको लेकर एलजेपी प्रमुख चिराग पासवान और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा पार्टी प्रमुख जीतन राम मांझी थोड़े सख्ते में या यूं कहें कि बेचैन जरूर है, इसलिए शायद पासवान और मांझी इस दलित कार्ड को खेलने के फिराक में हैं। वैसे भी राजनीति असीम संभावनाओं का रोचक दंगल है, जहां कब कौन सा पहलवान अपने नए दांव पेच के साथ अखाड़े में उतर कर सत्ता का चेहरा पलट दे कि कोई सोच भी ना सके। फिलहाल मांझी का नीतीश को छोड़ना थोड़ा मुश्किल साबित हो सकता है और इसके पीछे मुख्यमंत्री NitishKumar का कोरोना काल में उनका नेतृत्व भी एक कारण है।
इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।